दोस्तों, इग्नू के जुलाई सत्र के लिए एग्जामिनेशन फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो चुका है। जी हाँ, यदि आप इग्नू के स्टूडेंट हैं और जुलाई सत्र में आपको एग्जामिनेशन देनी है तो आपके लिए यह वीडियो खास होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको हम परीक्षा फॉर्म के बारे में कंप्लीट चर्चा करने वाले हैं कि आपको कौन सा वेबसाइट से इसका परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा, किस लिंक पे क्लिक करके आप परीक्षा फॉर्म को एक्सेस कर पाएंगे। इसके अलावा आपको पूरा फॉर्म भरते हुए हमने दिखाया है कहाँ किस ऑप्शन को यूज़ करना है, कहाँ क्या एंट्री करनी है, कैसे आपको लॉगिन करना है, कैसे आप सब्जेक्ट का चुनाव करते हैं, कैसे एग्जाम सेंटर का आप चुनाव करते हैं, कैसे पेमेंट करते हैं, कैसे रिसीविंग निकालते हैं, शुरू से लेकर के अंत तक हमने बताया है। किस डेट से लेकर किस डेट तक आपके ये अब एग्जामिनेशन फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं, ये सब के बारे में हमने इस वीडियो में कंप्लीट चर्चा करी है। यदि आपको खुद से अपना फॉर्म भरना है, एग्जामिनेशन फॉर्म बहुत बड़ा होता नहीं इसका एग्जामिनेशन फॉर्म, लोग खुद से भी अपने फ़ोन से कर लेते हैं या फिर लैपटॉप या कंप्यूटर से घर में भी ये लोग कर सकते हैं। तो हम उसके ऊपर स्पेशली फोकस दे करके इसके वीडियो को बनाया है ताकि आप खुद ब खुद से अपना एप्लीकेशन फॉर्म या एग्जामिनेशन फॉर्म जो है ये खुद से आप कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसके वेबसाइट को दिखाना चाहेंगे। इसका वेबसाइट कौन सा है, देखिए यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है ignou dot A C dot in, ignou dot A C dot in. जैसे ही इस वेबसाइट को आप ओपन करते हैं अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर लैपटॉप में, इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आता है, जहां की देखिए न्यू में अलर्ट्स में यहाँ लिखा हुआ है specially online submission of examination form for June 2022 term and examination, यानी कि टर्म एंड एग्जामिनेशन इसको बोलते हैं हम लोग। इसके जून 22 सेशन है, जून जुलाई दोनों एक ही सेशन को बोलते हैं हम लोग। उसका एग्जामिनेशन फॉर्म के बारे में इन्होंने यहाँ पे अलर्ट किया है। अब आपको बताते हैं कि आपको जाना कहाँ, ये तो ऐसा वेबसाइट है, आपको कहाँ जाना है जो कि आपको उसका परीक्षा का फॉर्म एक्सेस कर पाएंगे आप। देखिए जैसे ignou dot A C dot in आप खोलते हैं तो आपको इस तरह का पेज मिलता है, जहां पे आपको जाना कहाँ पे है, रजिस्टर ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। रजिस्टर ऑनलाइन वाले पे क्लिक जैसे ही करते हैं आप रजिस्टर ऑनलाइन पे, तो आपको इस तरह का ढेर सारा ऑप्शंस यहाँ पे आपको ये आपको पैनल में मिल जाता है। आपको जाना रहेगा कहाँ पे, तो टर्म एंड एग्ज़ाम वाले ऑप्शन पे। आपको टर्म एंड एग्जाम वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं, आपका पेज इस तरह से खुल जाता है कि जहां पे आपको सब कुछ के बारे में स्पेशली एक नोट के बारे में लिखा हुआ, देखिए रेड कलर में क्या लिखा हुआ है, last date to apply online TEE यानी कि टर्म एंड एग्जामिनेशन जून 2022 is 25 जून, यानी कि 25 जून 2022 विदाउट लेट फी, यानी कि 25 जून 2022 तक आप बिना फाइन के इसके एप्लीकेशन यानी कि इसके एग्जामिनेशन फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। यदि आपको जुलाई में एग्जामिनेशन देना है जो कि 22 जुलाई से स्टार्ट हो चुका है, हो जो होगा इसका एग्जामिनेशन, तो आपको 25 जून तक इसके एप्लीकेशन, ये एग्जामिनेशन फॉर्म को आप बिना फाइन के साथ आप फिल कर सकते हैं। यहाँ पर भी देखिए डेट के बारे में लिखा गया है, 1 जून से लेकर के 25 जून 2022 तक 200 रुपया पर सब्जेक्ट के हिसाब से, यानी कि आपको 200 रुपया एक सब्जेक्ट का चार्ज लगता है, फ़ी है, उसको आप ऑनलाइन किसी भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। एप्लीकेशन हम लोग जो अभी करेंगे एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करते हुए आपको दिखाएंगे कैसे कैसे आप पेमेंट भी करते हैं, किस किस मोड से पेमेंट आप कर सकते हैं, उसके ऊपर भी हमने आगे बात करी है। और लेट फी की जो बात यहाँ पर देखिए, 26 जून से लेकर के 30 जून, 26, 27, 28, 29 और 30, 5 दिन का डेट दिया है। जो 200 रुपया आपको फ़ी है वो तो है ही, साथ में 1100 रुपया आपको फ़ाइन के तौर पे, यदि आपका 10 भी विषय है तो आपको 2000 तक पेमेंट, 10 विषय है तो 2000 तक पेमेंट हो ही गया, साथ में 1100 ऊपर से यानी कि 3100 का आपको पेमेंट करना होगा। वो आपको 4-5 दिन का समय एक्स्ट्रा मिल रहा है। <coughs> तो डेट आप जान लिए कि आपको 1 जून से 25 जून के बीच आपको भर लेना है। इन केस किसी कारणवश आप नहीं भर पाए तो फाइन में आप भर सकते हैं, वो भी 26 से 30 जून के बीच में। ये तो इन्फॉर्मेशन था। इसी पेज को जब आप नीचे स्क्रॉल करते हैं, स्क्रॉल करने के बाद आपको इस तरह का पेज सबसे नीचे में मिलता है, जहां कि आपको ये वाला टिक करना होता है और आपको proceed to fill online examination form पे क्लिक करना होता है। इसी ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक कर लेते हैं, आपका इस तरह का पेज आपके सामने खुल जाता है, जहाँ की कंप्लीट चीज़ों को आपको फिल करना होता है। जैसे कि यहाँ पर आपको प्रोग्राम आपका चुनना होता है, आपका जो भी प्रोग्राम है आपके I card में भी लिखा होगा, आप जो एग्जामिनेशन ये एप्लीकेशन फॉर्म आप भरा होगा एडमिशन के लिए उसमें भी आपको लिखा होगा जो भी प्रोग्राम है। यदि जनरल है आपको तो बीएजी होगा, यदि हिस्ट्री ऑनर्स है तो B A H I H होगा, हिंदी है बी एच डी एच होगा, पॉलिटिकल साइंस है तो B A P S H होगा, ऐसे करके यदि सोशियोलॉजी है B A S O S, ऐसे करके जो भी आपका है वो आपके I card में लिखा रहता है। यहाँ पे आप प्रोग्राम लिखेंगे अपना, आपका रोल नंबर यहाँ पे आपको एंटर करना है, जो भी आपका रोल नंबर है आपको I card में लिखा होगा, या फिर आपने जो एडमिशन कराया होगा तो उसमें मेल पर भी आपको आया है, मैं वहाँ से भी आप प्राप्त कर सकते हैं, ये लिखेंगे। उसके अलावा यहाँ पर क्लिक करके आपको रीजन चुनना है, कौन सा रीजन, रीजन बोले तो यूनिवर्सिटी। <coughs> जैसे इंडिया के सभी यूनिवर्सिटी यहाँ पर शो होता है, उसका आपको यहाँ पे चुनाव करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इसलिए चुनाव करना है, ऐसा नहीं कि जिस यूनिवर्सिटी के कॉलेज के अंतर्गत आप कर रहे हैं वो चुनिए, आपको जहाँ अभी एग्जाम देना है जिस भी यूनिवर्सिटी के कॉलेज में उसका चुनाव करेंगे। सपोज that आप बिहार के स्टूडेंट हैं, आप दिल्ली में कार्यरत है, जॉब कर रहे हैं या फिर प्राइवेट काम कर रहे हैं, और आपको दिल्ली में लेना है एग्जाम सेंटर, तो आप चुनाव करेंगे दिल्ली। मुंबई लेना है तो आपको मुंबई में चुनाव करना है, जहां लेना है उस जगह का यहाँ पे आप चुनाव करेंगे। मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए हम सहरसा लेते हैं, तो सहरसा को आप चुनाव करके चुनाव करेंगे। चुनाव करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इस पेज में आपको तीन प्रोग्राम कोड, इनरोलमेंट और रीजनल सेंटर यानी कि यूनिवर्सिटी आपको चुनना है और सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक कर देते हैं आप अपने प्रोफाइल में लॉगिन कर जाते हैं, जिसमें कि आपको कंप्लीट आपका डिटेल्स दिख जाता है, आपको इनरोलमेंट नंबर दिख जाता है, कौन सा रीजनल सेंटर से आप हैं <coughs> वो दिख जाता है। साथ साथ यहाँ पे आपको चुनाव करना है आपका एग्जामिनेशन सेंटर, आप कौन सा एग्जाम सेंटर इसमें लेंगे, क्लिक करके उसमें जो भी सेंटर्स में दिए हैं आपका नज़दीकी आपको जहाँ पे लेना है उसका आप चुनाव कर सकते हैं। आपका नाम शो कर जाता है। यहाँ पे एक ऑप्शन आता है जिस पूछता है कि do you want to change address, जो आपका वर्तमान एड्रेस है इसमें दिया हुआ क्या उसको चेंज करना है, तो इसमें यस करके आप चेंज कर लीजिए, नहीं तो नो करके आगे बढ़िए। फिर आपको डेट ऑफ बर्थ चुनना रहता है, ईमेल आईडी लिखना पड़ता है, इसके अलावा जेंडर का चुनाव करना पड़ता है, मेल या फीमेल, मोबाइल नंबर और आधार नंबर ऑप्शनल है, आधार नंबर देना है तो यहाँ पर आधार नंबर आप लिख सकते हैं। इतना करने के बाद नीचे जब आते हैं तो नीचे में आपको देखिए यहाँ पर सोलह है, आपका जितना भी सब्जेक्ट है, मान लीजिए वन है तो इसमें आप चुनेंगे। मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे आपका आठ सब्जेक्ट है, आठ विषय का आप एग्जामिनेशन फॉर्म भरेंगे तो फर्स्ट इसमें चुनेंगे, सेकंड इसमें, थर्ड इसमें, फोर्थ इसमें, ऐसे करके आपको <coughs> चुनाव करना है। इसमें जैसे ही आपको <coughs> सॉरी जैसे ही आप इस तीर पे क्लिक कर देते हैं सब्जेक्ट का लिस्ट इसमें खुल जाता है जो कि आपका लिया गया है। जो भी आपका कोर्स आपका आपका सब्जेक्ट है आपने एडमिशन के समय में चुना था, सबका उसमें लिस्ट है। आपको जिस विषय का परीक्षा फॉर्म भरना है उसका आप चुनाव वहाँ से कर लेंगे। यदि आप जो भी विषय का है जिसमें फेल भी है, पिछले वर्ष फेल कर गए हैं, उसका एग्जामिनेशन आपको फिर से देना है, उसका भी यहाँ से आप चुनाव कर सकते हैं, या जिसको छोड़ना है उसको आप छोड़ भी सकते हैं। कम ज़्यादा सब्जेक्ट का भी आप चुनाव कर सकते हैं। मान लीजिए आपका आठ विषय है, आपको अभी चार ही विषय का एग्जाम देना है, चार ही का तैयारी है, चार को आप नेक्स्ट सत्र में देंगे तो वो भी आप कर सकते हैं। चार विषय चुन करके आप उसको पेमेंट कर लीजिए। या ज़्यादा भरना है, मान लीजिए आठ विषय है और आपको चार विषय या दो विषय एक विषय में आप फेल हैं तो उन भी विषयों को आप यहाँ पर ले लेंगे, वो अभी आपको हम करके दिखाएंगे इसमें। तो यहाँ पर आप चुनेंगे इन चीज़ों को। देखिए हमने इसको कंप्लीट जो फिल किया है, फिल करने के बाद आपको देखिए इस तरह से दिखता है। हमने सेंटर चुना है यहाँ पर छियासी जीरो चौदह जो कि अररिया जिला का सेंटर है। उसके अलावा यहाँ पर एड्रेस हमको चेंज नहीं करना है तो नो छोड़ दिए हैं। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर हम चुनने चुन लिए हैं, ये लड़का है तो इसलिए मेल चुने हैं। उसका मोबाइल नंबर यहाँ दिए हैं, यहाँ पर उसका ईमेल आईडी है। उसके अलावा आधार को छोड़ दिए हैं, आधार इसमें हम लोग मेंशन किए नहीं हैं। और सब्जेक्ट का चुनाव देखिए इस तरह से किए हैं। देखिए इन्होंने दस सब्जेक्ट का चुनाव किया है, दस विषय में आठ इनका जो है ऑलरेडी जो सब्जेक्ट है और दो इन्होंने पिछले सब्जेक्ट को इसमें लिया है। तो ये दस सब्जेक्ट का इन्होंने चुनाव किया है। उसके बाद चुनाव करने के बाद आपको यहाँ पर पूछता है क्या आप असाइनमेंट जमा कर चुके हैं या फिर नहीं किए हैं। यदि असाइनमेंट आप जमा कर चुके हैं तो यस पे यहाँ पे क्लिक करके चुन लीजिए और सबमिट पे आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। सब्जेक्ट पे क्लिक करने के बाद आपको एक प्रीव्यू दिखाता है, देख लीजिए भैया सब कुछ सही है आपका, मिला लीजिए। और आपको यहाँ पर जो फ़ी है यहाँ पर दो हज़ार का वो आपको दिखता है। दो हज़ार क्यों दिखा? क्योंकि ये इसका जो सब्जेक्ट है वह दस है, तो आपको एक विषय का चार्ज दो सौ पड़ता है, तो दस गुने दो सौ यानी कि आपको दो हज़ार का इसमें फ़ी इनको पेमेंट करना है। आपको यहाँ पर पे नाउ पे क्लिक करके इसके फॉर्म को आप पे कर सकते हैं, नहीं तो बैक पे क्लिक करके आप एडिट भी कर सकते हैं यदि कुछ गलती हुआ तो। पे पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का पेज खुलता है जिसमें कि आपको कंफर्मेशन मिलता है कि भैया ये आपका इनरोलमेंट नंबर, ये आपका एग्जाम सिटी है, नाम आपका ये है, इतना फ़ी आपको प्लस बैंक का जो भी चार्ज है वो लगेगा। मेक पेमेंट पे आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। करने के बाद आपको जो आपका पेमेंट मोड है वो पेमेंट मोड के लिए आपका आ जाएगा, जिसमें कि आपको जो भी मोड है एच डी एफ सी, यानी कि यहाँ पर ऐसा नहीं कि H D F C bank आपके पास अकाउंट हो या कार्ड हो, एच डी एफ सी उसका मर्चेंट है, आप किसी भी से कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। लेकिन H D F C bank credit card ये एच डी एफ सी के लिए, H D F C bank debit card ये एच डी एफ सी के लिए, लेकिन अदर बैंक में यहाँ पे आप जा सकते हैं, या फिर नेट बैंकिंग आपके पास है, U P I, Google Pay, PhonePe है, तो यहाँ से भी आप जा सकते हैं। किसी भी मोड से आप आ जाइए। देखिए यहाँ पर हम चुने अदर बैंक, यहाँ पे हमने अपना कार्ड नंबर डाला है, एक्सपायरी डेट है, सी बी बी है, नाम है, यहाँ I am not robot पे आपको क्लिक करना होगा और प्रोसीड पे यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद एक ओ टी पी आएगा इस नंबर पे, यहाँ पे सजेशन के लिए आपको नंबर दिया रहता है, इस नंबर पे आपको एक ओ टी पी जाएगा, ओ टी पी यहाँ पर फिल करके आप मेक पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका पेमेंट हो जाएगा और इस तरह का पेज आपके सामने खुल के आएगा, जहाँ की आपको कंट्रोल नंबर आपका दिया गया है इस पेमेंट के लिए। इसको आप चाहे तो नोट करके रख सकते हैं, नहीं तो कोई बड़ी बात नहीं है, कोई ज़रूरी इसका होता नहीं है। आप इसको होम पे होम पे क्लिक कर देंगे, आपको फिर से इस तरह का पेज के ऊपर आपको लेके जाएगा जहाँ की आप पहले से आ चुके हैं। इसके नीचे वाले साइड में आप आएंगे तो इस तरह का दिखेगा जहाँ की आप पहले से यहाँ पे आए थे न्यू फॉर्म भरने के लिए, लेकिन अभी यहाँ पे जाना नहीं है, आपको जाना है यहाँ पे check for status if already registered, यानी कि आपको चेक वाले ऑप्शन पे आपको जाना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे यदि आप क्लिक कर लेते हैं तो क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का पेज खुलता है जहाँ की आपको इनरोलमेंट नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का पेज मिल जहाँ की आपको कंट्रोल नंबर लिखा रहता है, इस पर आपको क्लिक करना रहता है। जैसे ही इस पर आप क्लिक कर देते हैं आपका रिसीविंग आपके सामने में होता है इस तरह का, जहाँ की आपको एग्जामिनेशन सेंटर का पूरा डेट लिखा रहता है और आपको पूरा सब्जेक्ट का डिटेल्स रहता है और साथ में नीचे में पेमेंट डिटेल्स भी आपको होता है, कितना पेमेंट आपने किस डेट में किस टाइम पे आप किया है। ये कंप्लीट आपको फॉर्म भर के यही कंप्लीट स्टेप था जो कि आपको ए टू जेड फॉर्म भरने से संबंधित आपको है। हमने बताया आपको कैसे कैसे फॉर्म भरना है। आपको फॉर्म 25 जून तक भर लेना है ताकि आपको फाइन ना लगे, उसके बाद आपको ग्यारह सौ रुपये का फाइन लग जाएगा। यदि इसमें आपको कुछ भी और दिक्कतें आई तो मुझे आप कमेंट करिए, हम आपको बता देंगे कि भैया इसमें क्या दिक्कत, क्या प्रॉब्लम है। आशा किए हैं कि आपको कोई दिक्कत इसमें ना हो। इग्नू से संबंधित और भी यदि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए होता है, जैसे कि एडमिशन या फिर I card का, इसका एडमिट कार्ड कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि आपको हम टाइम टू टाइम आपको अपडेट देते रहेंगे कब किसका क्या होने वाला है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि लोग से परेशान रहते हैं, पूछते पूछते सटीक उसको आंसर मिल नहीं पाता और बाद में वो उसका कुछ ना कुछ छूट जाता है। और आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए लाभदायक हुआ। यदि है तो सब्सक्राइब भी करिए और कुछ ना कुछ ज़रूर कमेंट करिए, अच्छा बुरा जो भी आपको लगा, दूसरे के साथ भी शेयर करिए ताकि वो भी इन चीज़ों को जान पाएंगे। सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना ना भूलेंगे। धन्यवाद।